Welcome to my channel Ganesh Tips. दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पे UIDAI ने नया आधार कार्ड को लॉन्च कर दिया है। तो दोस्तों आप नया आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हो, इसमें क्या डिफरेंस है, वो चीज़ आपको हम सारे के सारे चीज़ बताएंगे। दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए जाएंगे तो बहुत सिंपल सा स्टेप है, नया वाला आधार कार्ड को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोगों के मन में एक डाउट होगा कि पुराना आधार कार्ड को हम यहाँ पे क्या करेंगे जब हमारे पास नया आधार कार्ड आ गया है, तो ये बाई पोस्ट भी आएगा या फिर हम डाउनलोड करके निकाल सकते हैं। तो दोस्तों जो यहाँ पे ओरिजिनल जो आधार कार्ड है उसको, जो अभी नया वाला आधार कार्ड है उसी को माना जाएगा, और जो पुराना वाला आधार कार्ड है वो यहाँ पे उसको भी रिजेक्ट नहीं किया गया है। लेकिन जहाँ पे अगर किसी जॉब में जाएंगे एग्जाम देने के लिए या फिर कहीं जो गवर्नमेंट संस्था हो अगर वहाँ पे जाएंगे तो वहाँ से आपको रिटर्न करने का चांस बनता है, क्योंकि ये पुराना वर्जन था और नया वर्जन यहाँ पे आपको डाउनलोड करवाना होगा, या फिर आप बाई पोस्ट भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों बाई पोस्ट कैसे मंगवाना है, बस आपको पचास रुपये दे करके मंगवाना है। तो कैसे मंगवाना है इसके लिए आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप पीवीसी कार्ड मात्र पचास रुपये में ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं कि आप आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं।
चलिए शुरू करते हैं।
नए वाले आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए क्रोम ब्राउज़र खोलना है, आपको इसमें लिख देना है UIDAI। जैसे लिखेंगे तो आपको पहला वेबसाइट आ जाएगा, उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा लैंग्वेज के बारे में, यानी कि आप किस भाषा में आगे बढ़ना चाहते हो। तो आपको जिसमें दिल करे उसमें आगे बढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पे इंग्लिश में आगे बढ़ रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे इंग्लिश वाले बटन को प्रेस कर दिया हूँ। कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा डाउनलोड आधार, तो डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन को टैब कर देना है। जैसे यहाँ पे खुला जैसे दोस्त आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आएगा तो आपको लॉगिन भी कर सकते हैं। तो सबसे पहला नंबर हमें करना क्या है, लॉगिन करना है। तो लॉगिन वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो उसके बाद हमें यहाँ पे आधार नंबर देने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पे अपना आधार नंबर दे देंगे। तो आधार नंबर देकर के नीचे में आपको कैप्चा कोड जो दिख रहा है इस वाले बॉक्स में कैप्चा कोड फिल कर देना है। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। और अभी तक आपको पता नहीं है कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मोबाइल नंबर पता करने के लिए वीडियो है उस पर जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। मेरे नंबर पर ओटीपी आ चुका है, उस ओटीपी को मैं इसमें फिल करता हूँ। इसमें फिल करेंगे तो भी आपको हाईलाइट नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, एक अंक आपको डिलीट कर देना है, दोबारा से आपको यहाँ पे डालना है, यानी मैनुअली डालेंगे तो लॉगिन का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप आधार कार्ड में लॉगिन करने के लिए रेडी हो जाएंगे, यानी कि आप लॉगिन हो चुके हैं। नेक्स्ट में आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो डाउनलोड आधार वाला ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोटो नीचे सारे एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। देखना चाहे तो आप देख सकते हैं, नहीं तो डाउनलोड वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका आधार कार्ड जो होगा डाउनलोड हो जाएगा। मेन इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कि इसका पासवर्ड क्या होगा, वो पासवर्ड का भी एग्जाम्पल आपको नीचे में दिया हुआ रहेगा। तो आप देख पाएंगे मेरा आधार कार्ड जो होगा डाउनलोड हो चुका है, कंग्रेचुलेसन आ गया, your Aadhaar has been download successfully. तो दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा नाम यानी पासवर्ड आपको नीचे देखने को मिलेगा। किसी का नाम अगर अनीस वाई कुमार है, उसका date of date of year जो है वो आपको यहाँ पे उन्नीस सौ नवासी है। तो आपके नाम का स्टार्टिंग का चार अक्षर जो होगा वो आपको यहाँ पे डालना है और आपका जन्म का जो साल होगा वो डालना है बिना स्पेस का। और जो भी आप अपना नाम का स्टार्टिंग का चार अक्षर जो डालेंगे वो बिल्कुल कैपिटल लेटर में होना चाहिए। तो हम यहाँ पे आते हैं, आप देख पाएंगे कि मेरा आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ। यहाँ पे ओपन करने के बोलेगा तो आप पीडीएफ फॉर्मेट में ही ओपन होगा। तो इसको ओपन करने के लिए जाएंगे तो पासवर्ड मांगेगा। जिस फॉर्मेट में मैंने आपको बताया उसी फॉर्मेट में पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद ओपन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ओपन वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अब बस आपका आधार कार्ड यहाँ पे व्यू हो जाएगा। आप आधार कार्ड को बहुत आराम से देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, किसी को सेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसमें दोबारा पासवर्ड ना लगे तो आपको वहाँ पे ऊपर में थ्री डॉटेड लाइन है उस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, प्रिंट वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में फिर से आपको यहाँ पे तीनों थ्री जो डॉटेड लाइन है इस पर क्लिक करना है और सेव पीडीएफ वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। इस पीडीएफ का आप चाहे कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं यहाँ पे कुछ भी नाम दे देता हूँ और सेव वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दोबारा जो उसको ओपन करेंगे जो सेव की उस पीडीएफ को, आपको पासवर्ड नहीं मांगा जाएगा और इसका क्वालिटी भी बेकार नहीं होगा।
दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी बता दिया है कि आप आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और आप उसको कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।